इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है भारत पाक बॉर्डर से। श्रीगंगानगर बॉर्डर पर पाकिस्तानी रेंजर्स ने किसानों पर की फायरिंग, जमीन पर लेटकर बचाई जान, मौके से भाग गए पाक रेंजर्स। भारत पाक अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर पाक रेंजरों ने आज सुबह श्रीगंगानगर जिले के हिन्दुमलकोट क्षेत्र में किसानों पर फायरिंग कर दी। किसानों ने जमीन पर लेटकर अपनी जान बचाई। इस मामले में सीमा सुरक्षा बल के आईजी बॉर्डर पर पहुंच रहे हैं। पुलिस के अनुसार घटना सुबह करीब दस बजकर पचपन मिनट की है। हिन्दुमलकोट बॉर्डर पर पिलर संख्या दो सौ अठहत्तर बटा तीन एस के निकट किसान सुखदेव सिंह और हरदेव सिंह अपने दो मजदूरों के साथ तारबंदी के पार अपनी जमीन में काश्त कर रहे थे। इसी दौरान पाक रेंजर्स जिप्सी लेकर वहां पहुंचे और किसानों पर राइफल तानते हुए एक फायर कर दिया। किसानों और मजदूरों ने जमीन पर लेटकर अपनी जान बचाई। गोली चलने की आवाज आते ही सीमा पर चौकस जवान जैसे ही सक्रिय हुए, पाक रेंजर्स जिप्सी में ही वापस फरार हो गए। किसानों ने वापस आकर सीमा सुरक्षा बल के अधिकारियों और जवानों को घटना की जानकारी दी। पुलिस ने बताया कि गोली चलने में कोई घायल नहीं हुआ है। इस संबंध में सीमा सुरक्षा बल ने भी कोई रिपोर्ट नहीं दी। पाक रेंजर्स की इस हरकत से बॉर्डर पर जमीन में काश्त करने वाले किसानों में भय व्याप्त हो गया। सौभाग्य से इस घटना में कोई घायल नहीं हुआ। पाक रेंजरों के इस दुस्साहस के चलते सीमा सुरक्षा बल ने बॉर्डर पर सुरक्षा कड़ी कर दी है। तारबंदी पार किसानों को एहतियात बरतने के लिए कहा गया है। आज सुबह बॉर्डर पर फायरिंग होने से सुरक्षा एजेंसियां भी सतर्क हो गई है। सीमा सुरक्षा बल के उच्च अधिकारियों ने भी बॉर्डर पर तैनात अधिकारियों से घटना की विस्तृत जानकारी ली है। गौरतलब है कि तारबंदी के पार हिन्दुमलकोट क्षेत्र के किसानों की जमीनें हैं। बीएसएफ की निगरानी में किसान अपनी जमीन पर काश्त करने हर रोज जाते हैं। पाक रेंजर भी अपने एरिया में वाहनों में घूमते रहते हैं, लेकिन आज की हरकत से किसान भयभीत हैं। सीमा सुरक्षा बल ने बॉर्डर पर चौकसी बरतनी शुरू कर दी है।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।